दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही इफेक्टिव घरेलू उपाय के बारे में बताने वाली हूँ। सिर्फ तीन चीजों का इस्तेमाल करना है जो कि खून को पतला करने के साथ-साथ नसों की ब्लॉकेज को भी खोल देंगी। ये बुरे कोलेस्ट्रॉल को भी बॉडी से बाहर कर देगी, साथ ही साथ आपकी बॉडी को भी प्योरीफाई कर देगी, यानी कि साफ कर देगी। शरीर के अलग-अलग हिस्सों में, यानी कि पैरों में, कंधों में, पिंडलियों में होने वाले दर्द को भी दूर करने में ये छोटी सी चीजें बहुत कारगर है। अगर आपको भी इस तरह की कोई तकलीफ है तो आप इन उपायों को एक वीक के लिए जरूर इस्तेमाल कीजिए। ये बुरे कोलेस्ट्रॉल को बाहर कर देगी। दिल के रोग, नसों में दर्द, ऐठन, वात रोग, ब्लॉकेज व नसों में होने वाली कमजोरी में आपको बहुत फायदा मिलेगा। सबसे पहली चीज जो हम यहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं वो है लहसुन। लहसुन में एलिसिन नामक औषधि पाई जाती है। इस एलिसिन में antioxidant, anti fungal, anti bacterial गुण होते हैं। लहसुन दोस्तों हमारे खून को पतला करता है। जिनके भी शरीर का खून गाढ़ा हो चुका है, ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर नहीं होता, ब्लॉकेज की समस्या हो गई है, तो उनको लहसुन जरूर खाना चाहिए। ये बॉडी से टॉक्सिन्स को दूर करता है, कोलेस्ट्रॉल और हार्ट स्ट्रोक के खतरे से हमें बचा कर रखता है। तो यहाँ पर हमको चाहिए सिर्फ एक कली लहसुन की। दूसरी चीज जो हम यहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं वो है दोस्तों हल्दी, यानी कि टर्मरिक। दोस्तों हल्दी के अंदर करक्यूमिन होता है। इसके अलावा दोस्तों हल्दी एंटीबैक्टीरियल होती है, एंटी डायबिटिक होती है, एंटी इंफ्लेमेटरी होती है। अष्टांग हृदय में हल्दी के औषधीय गुण बताए गए हैं, पर साथ में बताया गया है कि इसे कच्चे रूप में खाना ही लाभकारक है। पकने के बाद इसकी गुणवत्ता नष्ट हो जाती है। कच्ची हल्दी शरीर से टॉक्सिन्स को दूर करती है। ये वात नाशक है। जिनके भी जोड़ों में, घुटनों में दर्द रहता है, पिंडलियों में दर्द रहता है या फिर गठिया अर्थराइटिस की समस्या है या सूजन हो गई है, तो हल्दी का इस्तेमाल करना चाहिए। साथ ही हल्दी खाने से खून साफ होता है, ब्लॉकेज की समस्या दूर होती है और इससे ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हो जाता है। ये हमने सिर्फ तीन चुटकी हल्दी का इस्तेमाल करना है। अगली चीज जो हम ले रहे हैं वो है अदरक। अदरक शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। दोस्तों अदरक के गुणों की बात करें तो ये खून को पतला करता है, वात व सूजन को दूर करता है, बलगम, खांसी, कफ से भी अदरक निजात दिलाता है। अदरक पाचन को बढ़ाने का काम करता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है और शरीर में कहीं भी दर्द हो रहा है ये उस दर्द को भी दूर करने की क्षमता रखता है। दोस्तों हम तीन औषधियां इस्तेमाल कर रहे हैं और ये तीनों की तीनों ही बहुत पावरफुल है। दोस्तों आपने इन चीजों को कच्चे रूप में खाना है। कहा जाता है कि अगर लहसुन व अदरक को कच्चे रूप में खाया जाए तो ये हमारे शरीर के लिए गुणों का भंडार है।
पुराने जमाने में लोग लहसुन और अदरक का अचार बनाकर कच्चे रूप में या चटनी बनाकर इस्तेमाल करते थे। दोस्तों, यहाँ पर हम ना तो इसकी चटनी बना रहे ना अचार बना रहे हैं, हम इस्तेमाल कर रहे हैं इसका चाय का, ताकि ये हमारी पूरी बॉडी को डिटॉक्स कर सके और इसे हमें चबाकर भी अंदर नहीं निकलना पड़े। आपने क्या करना है, एक गिलास गरम-गरम पानी लेना है, उसके अंदर एक कली लहसुन की पूरी तरह से कुटी हुई, किसी भी चीज से इसे कूट लीजिए और इस पानी के अंदर डाल देनी है। आधा इंच अदरक का टुकड़ा भी अच्छे से कूट कर या कद्दूकस करके इसी पानी के अंदर डाल देना है। इसके बाद हमने दोस्तों इस पानी को ढक कर रख देना है कम से कम दो से तीन मिनट के लिए। दो से तीन मिनट के बाद हमने इस पानी को छान लेना है और इसके अंदर तीन चुटकी हल्दी मिक्स कर देनी है। दोस्तों, ये वो पानी तैयार हो गया। अगर आपने इसका इस्तेमाल एक हफ्ते के लिए कर लिया तो ये अगर आपका खून गाढ़ा है, खून गाढ़े होने की समस्या के कारण कभी-कभी क्या होता है, एकदम से हम नीचे से खड़े होते हैं या फिर नीचे बैठ गए खड़े होते हैं तो चक्कर आने लगते हैं, तो पता लगता है कि खून जो है वो गाढ़ा हो रहा है, जिसके कारण हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की सप्लाई और खून की सप्लाई अच्छे से नहीं हो रही। दोस्तों, ये समस्या को दूर कर देगा, बुरे कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करेगा और बुरे कोलेस्ट्रॉल को बॉडी से बाहर कर देगा, बीपी को नॉर्मल रखेगा, नसों की ब्लॉकेज की समस्या को दूर कर देगा। अगर आप नसों की ब्लॉकेज को खोलना चाहते हैं तो आपको इसका इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। ये पिंडलियों के दर्द को भी दूर कर देगा। दोस्तों, ये जानकारी, इंफॉर्मेशन यहीं तक थी। मैं उम्मीद करती हूँ, आशा करती हूँ कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, आपके काम की होगी, आपको फायदा देगी। दोस्तों, अगर आपको ये अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपके कोई भी सवाल हो तो आप जरूर पूछिए, आपके हर एक सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।